Hello students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. I am Gauri Jadon, economics educator. आज हम करने वाले, जिसकी मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, मैंने मीडियन में उसको अभी बोला था कि मैं आपको mode के साथ करा दूंगी, because एक ही वो चैप्टर में, मतलब एक ही वीडियो में वो पूरा कवर हो जाएगा, तो बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होगा। साथ में मैं रिलेट करके पढ़ाऊंगी तो आपको जल्दी समझ भी आ जाएगा। तो आज हम यही टॉपिक कवर करने वाले स्टूडेंट्स की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कैसे हम कर सकते हैं मीडियन का और mode का। फाइन स्टूडेंट्स, तो जैसे कि आपको पता है कि central tendency में हम तीन चीज़ें पढ़ते हैं, मीन, मीडियन एंड mode, जो ऑलमोस्ट अब खत्म होने वाला है। तो मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ बहुत सारे प्रैक्टिकल्स, ncert क्वेश्चंस और बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं, तो इससे हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। Because आप सभी ने मुझसे बोला था कि एटलीस्ट आप ये वाला चैप्टर तो करवा ही दीजिए, because मुझे पता है कि सबसे पहले यही चैप्टर आपके स्कूल्स में भी होता ही है, क्योंकि कंपैरेटिवली इजी रहता है और थोड़ा बहुत आप इसको जूनियर क्लासेस में ही पढ़ चुके होते हो, तो टीचर्स को लगता है कि हाँ थोड़ा बेसिक अंडरस्टैंडिंग रहेगी तो जल्दी आप सीख पाओगे, राइट। तो एज I promise कि मैंने सबसे पहले आपको यही वाला चैप्टर कराया था और बाकी के चैप्टर्स मैंने बोला था उसको मैं बाद में कराऊंगी जो आपके थ्योरी वाले चैप्टर्स है, राइट। तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, हर एक चीज़ आपको बिल्कुल टाइम पे कंप्लीट हो जाएगी। बस आपको फोकस करना है कि आपको अच्छे से पढ़ाई करनी है और रेगुलर रहना है। फाइन स्टूडेंट्स, जैसे कि आपको पता है कि Magnet Brains क्या प्रॉमिस करता है, आपको हाई क्वालिटी एजुकेशन प्रॉमिस करता है, that too free of cost. यहाँ पे हम बात करते हैं cbse की, तो हम लोग कवर करते हैं क्लासेस किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक, and we also have a Hindi medium channel जहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ। वहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं डिफरेंट बोर्ड, जैसे कि UP board, MP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan board. तो ये सारे बोर्ड्स की भी क्लासेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी, वो भी बिल्कुल फ्री में। And students, you have to remember we also provide E-Notes and E-books, उसकी जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो कभी भी जाके आप देख सकते हैं, राइट। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास, because अगर हम दो टॉपिक्स को कवर करें तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हो सकता है कि लेंदी हो जाए, सो जल्दी जल्दी स्टार्ट कर देते हैं। फाइन। एंड स्टूडेंट्स, अगर आपको टॉपिक समझ आ रहा है, आपको कंटेंट अच्छा लग रहा है, पढ़ाने का तरीका समझ आ रहा है, तो you have to appreciate, like करना है, शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, और कमेंट में भी आप बिल्कुल अपना फीडबैक मुझे बता सकते हैं, राइट। तो अगर हम बात करते हैं graphical representation of median, remember मैंने आपको उसमें एक टर्म पढ़ाया था जब मैं आपको थोड़ा बहुत थ्योरी पढ़ा रही थी, ज़्यादा तो हमने पढ़ी नहीं है, है ना। उसमें हमने एक चीज़ पढ़ी थी स्टूडेंट्स, ओगिव कर्व, राइट। तो आज वो क्या होता है ये भी हम पढ़ने वाले हैं, तो बिल्कुल बने रहना एंड तक, ठीक है। So measure of central tendency that determines a centrally located value of a given series is known as median. हमें पता है कि मीडियन को हम लोग क्यू टू भी बोलते हैं, है ना। मीडियन को क्या बोलते हैं, क्यू टू भी बोलते हैं। इसका मतलब क्या रहता है कि जो भी मेरे पास डेटा सेट गिवन है उसको टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड कर देता है median. So the number of values of the series below and the above given series is always equal. अगर भैया मैं फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कर दूंगी तो ये भी तो 50% है और ये भी 50% है, इसलिए इसकी जो वैल्यू रहती है वो इक्वल रहती है, है ना। तो नेक्स्ट मेरे पास क्या आ रहा है, to determine the median value of a given series it is first managed in increasing और decreasing order, then the value in the middle taken as a central value. ये पूरा प्रोसीजर बताया गया है कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जब भी हम मीडियन की बात करते हैं the first step which we need to follow is to arrange it in a chronological order. हो सकता है वो सीक्वेंस में आपको अरेंज करना है, वो असेंडिंग भी हो सकता है और डिसेंडिंग भी हो सकता है, but first you will need to arrange the series. Fine. For example, to determine the median of the series 2, 20, 14, 18, 4, 11, 15, first what you will have to do, you will have to arrange it. तो क्या होगा, जैसे कि आप उसको असेंडिंग में भी कर सकते हो, डिसेंडिंग में भी कर सकते हो, टोटली योर चॉइस। यूजली हम लोग असेंडिंग में जाते हैं। सो 2, देन आ जाएगा 4, देन 11, 14, 15, 18 एंड 20। कितने टर्म्स हो गए, 1 2 3 4 5 6 7, है ना। तो कहीं ना कहीं मुझे पता है कि 14 ही इसका मी-, अ, मिडिल वैल्यू आएगा, बिकॉज यहाँ पे भी 3 है, यहाँ पे भी 3 है, तो 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। Now the middle value of the series is the number of fourth place, जैसे कि 14, therefore the median of the given series will be 14, क्योंकि median दो तरीके से, मतलब दो हाफ्स में डिवाइड कर देता है। Now, according to the Connor, the median is that value of the variable which divides the group into two equal parts, one part comprising all values greater than the median, है ना। जैसे कि अगर मेरे पास ये वैल्यू है तो ये क्या है, इसके आगे जितनी भी टर्म्स हैं वो हमारे मिड वैल्यू से या मीडियन से ज़्यादा है, और यहाँ पे क्या है, वो वैल्यूज मीडियन से कम है। ऐसा क्यों है? बिकॉज मैं अपनी सीरीज को कैसे अरेंज कर रही हूँ, एक सीक्वेंस में अरेंज कर रही हूँ। अगर मैं रैंडमली अरेंज करती, अगर रैंडमली अरेंज कर रही हूँ, जैसे कि ये टर्म्स मुझे यहाँ पे गिवन है 2, 20, 14, 18, 4, 11 एंड 15, इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, 18 मेरा मिड वैल्यू हो जाएगा। तो आप ये देख सकते हो 18 के पहले 20 आ रहा है, यहाँ पे 14 आ रहा है, 2 आ रहा है, यहाँ पे 4, 11, 15 आ रहा है, तो कोई सीक्वेंस नहीं है ना। तो एक प्रॉपर्टी हमने जब मीडियन की पढ़ी, हमने देखा था कि उसको सबसे पहले क्या करना पड़ता है students, we will have to arrange it, तभी मेरे पास एक क्लियर डेटा आएगा। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे अरेंज है कि 14 के पहले सारी वैल्यूज उससे छोटी हैं और 14 के बाद आप देख सकते हो सारी वैल्यूज उससे बड़ी हैं। तो यही पॉइंट यहाँ पे क्या बोला है, the median is that value of the variable which divides the group into two equal parts, one part comprising all values greater than the median and the other part, जैसे कि वाला जो आपको गिवन है, यहाँ पर हर जो वैल्यू रहती है वो smaller than the median value होती है। क्लियर? ठीक है, screenshot of this one, done, okay. देखो इसका आपको स्क्रीनशॉट मुझे पता है, आप बोलोगे मैम ये तो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, हम इसका स्क्रीनशॉट क्यों ले रहे हैं, लेकिन थ्योरी भी आती है, फिर कैसे लिखना समझ नहीं आता, इसलिए जब आप इसको गो थ्रू करोगे, आपके पास नोट्स रहेंगे तो एटलीस्ट आपके दिमाग में रहेगा कि जब भी मेरे पास ऐसा कोई क्वेश्चन आता है मुझे लिखना कैसे है। क्लियर स्टूडेंट्स? चलो लेट्स मूव ऑन। तो हम लोग पढ़ने वाले हैं what is the graphical, uh, determination, कैसे उसका रिप्रेजेंटेशन हम करने वाले हैं। So the median of a given series can also be calculated through its graphical representation in the form of less than or more than ogive curve.
दो ओगिव्स द जो मीडियन है can be determined in two ways. अगर मैं ओगिव कर्व की, मैंने आपको बताया था कि ओगिव कर्व क्या होता है, ऐसा कर्व रहता है जिसके थ्रू हम लोग मीडियन का पता लगा सकते हैं ना। पहला क्या रहता है, presenting the data of a given series on a graph in the form of less than ogive curve. दो तरीके के कर्व बनते हैं, एक तो मेरे पास होता है लेस देन ओगिव कर्व और एक मेरे पास रहता है ऑफकोर्स इसका अपोजिट रहेगा, that is more than ogive curve. Now presenting the data of a given series on a graph simultaneously in the form of both less than and ogive curve, the point where these ogives meets, वहां पे हम उसको मीडियन वैल्यू बोल देते हैं। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, एक करते हैं हम लोग, अभी मैंने बताया ना, क्योंकि मीडियन एक तरीके से दो पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। अगर मेरे पास ये मीडियन था तो ये वैल्यूज मेरे पास क्या थी जो इससे पहले आई हैं, ये वैल्यूज क्या थी जो इसके बाद आई हैं। तो एक बनता है मेरे पास लेस देन और एक मेरे पास क्या बन जाता है मोर देन। तो एक बन गया मेरे पास लेस देन, एक बन गया मेरे पास मोर देन। तो जहां पे इन दोनों के ग्राफ इंटरसेक्ट करेंगे वही क्या हो जाएगा, मेरा मीडियन हो जाएगा, वही क्या हो जाएगा, मेरा मीडियन हो जाएगा। तो ये पूरे अभी स्लाइड में हमने यही पढ़ा है कि ओगिव कर्व के थ्रू हम लोग मीडियन को कैलकुलेट कर सकते हैं। मीडियन को कैलकुलेट करना ओगिव कर्व में दो तरीके से पॉसिबल है। एक क्या होता है कि पहले आप बनाओ लेस देन का कर्व, एक बनाओ आप मोर देन का कर्व, ओगिव कर्व। उसके बाद जहां पे वो इंटरसेक्ट होते हैं दोनों कर्व, वो पॉइंट हमारा क्या हो जाता है, median. Clear? Take a screenshot of this one. Done. चलो now less than ogive और या मोर देन ओगिव करके अगर मैं बात करती हूँ, so according to less than और more than ogive approach, to determine the median of a given series, it is first of all converted into either less than or more than cumulative frequency. आपको पता है हमने डिफरेंट अभी अर्थमेटिक मीन हो, चाहे मोड हो, चाहे मीडियन हो, हमने सीरीज को कन्वर्ट करना बहुत सीखा है। तो आपको यहाँ पे भी क्या करना पड़ेगा, जो मेरे पास सीरीज गिवन है या तो उसको लेस देन या तो उसको मोर देन आपको बनाना रहेगा। After that the cumulative frequency या सीरीज जो हमारे पास आई है are presented graphically for the representation of less than और more than ogive curve. In the next step, तो सबसे पहले आपको लेस देन ओगिव में करना है या मोर देन ओगिव में बनाना है। उसके बाद आपको पता है एन बाई टू वाला जो फॉर्मूला मेरा लगता है वो हम अप्लाई कर लेंगे, राइट right? उसके बाद हम लोग उसके फिगर को देख लेंगे क्या मेरे पास डेटा आ रहा है। Fine. Now, from the n by 2 term on the graph y-axis, a perpendicular to the right is drawn and this perpendicular cuts the cumulative frequency curve, giving the median value of the series. अब ये वाला जो पार्ट है आपको समझ ऐसे नहीं आएगा जब तक हम इसको प्रैक्टिस नहीं कर लेते। Fine, so let's start it. तो सबसे पहले तो आपको पता है कि अगर मुझे एक एग्जाम्पल यहाँ पे गिवन है, determine the median value of the following series with the help of both less than ogive curve and more than ogive curve. तो आपको यहाँ पे क्लास इंटरवल्स गिवन है, मोर देन क्या होगा, more than 0, more than 10, more than 30, है ना। लेस देन क्या हो जाएगा, लेस देन 10, लेस देन 20, कैसे भी बन सकता है। तो सबसे पहले तो मुझे इसको, आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है कि ये क्वेश्चन है मेरे पास और इसको अपनी कॉपी में भी नोट डाउन करना है ताकि आपके पास ये इसका बना रहा है, because ये आजकल क्वेश्चन आने लगा है फॉर 3 या 4 मार्क्स, तो हमें आना चाहिए। तो सबसे पहले तो आप ये एक पूरा एग्जाम्पल लिख लो, उसके बाद मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करने वाली हूँ डिटेल में how you are going to figure out कि कैसे हमारा मीडियन का कर्व बनने वाला है। डन, चलो। तो मुझे क्लास साइज गिवन है, क्लास इंटरवल्स गिवन है और मुझे फ्रीक्वेंसी गिवन है। अब क्या करूंगी मैं, जैसे कि मुझे पता है कि लेस देन करना है तो मैं हमेशा ये वाला वैल्यू ले लेती हूँ कि लेस देन 10, लेस देन 20, लेस देन 30, लेस देन 40, ऐसे करके, ठीक है। तो जो मेरा सीरीज बनेगा वो क्या बनेगा, लेस देन 10, 20, 30, 40, 50, 60 एंड 70, क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो मेरी सेम ही रहने वाली है। क्योंकि अगर मैं लेस देन 10 ले रही हूँ, है ना, फिर मैं ले रही हूँ लेस देन 20, मैंने क्या बोला इसके बीच का डिफरेंस देखा जाता है, तो मतलब इसमें से भी आप इतना ही माइनस करते हो, तो इवेंचुअली जो मेरी सीरीज है वो यही तो आएगी। तो फ्रीक्वेंसी तो मेरी चेंज नहीं होगी, फ्रीक्वेंसी मेरी वही रहेगी, बस लिखने का तरीका मेरा बदल जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पे आपने किया, यहाँ पे आपने फ्रीक्वेंसी लिखी, उसके बाद हम लोग क्या लिखते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होता है, कैसे निकालते हैं, मैम ने बोला जिगजैग। जिगजैग कैसे, पहला वैल्यू फ्रीक्वेंसी का आपने यहाँ पे लिखा, फिर आपने यहाँ से इसको ऐड किया, कितना हो गया मेरे पास 10, 10 प्लस 5 किया 15, 15 प्लस 10 किया मेरे पास आ गया 25, 25 प्लस 20 हो गया मेरे पास 45, 45 प्लस 18 मेरे पास आ जाएगा 63, 63 में अगर मैं 27 को ऐड कर दूंगी तो मेरे पास वैल्यू आ गई 90 के, 90 प्लस 10 कर दूंगी तो मेरे पास हो गई 100 की वैल्यू। क्या ये मुझे बनाना आता है? बिल्कुल आना चाहिए, because पूरे चैप्टर में हमने बहुत बार किया है, ठीक है। तो इस तरीके से मेरा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी रेडी हो जाता है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो सबसे पहले, हर एक चीज का स्क्रीनशॉट लेते जाना है, अपनी कॉपी में लिखते चले। Pause the video and make your notes then and there. अब क्या है, एनथ टर्म मुझे निकालना है, 100 मेरे पास वैल्यू आई है, कितनी वैल्यू आई है, मैंने आपको बोला था ना जो वैल्यू यहाँ आती है वही वैल्यू यहाँ पे भी कैलकुलेट करके आती है। एन क्या होता है मेरे पास, what is the value of N, N is summation of F. तो इसका अगर मैं टोटल करूंगी तो भी मेरे पास 100 ही वैल्यू आएगी। 100 डिवाइड बाय 2 कितना होता है मेरे पास, 50 की वैल्यू आती है। भूल गए क्या हम ये वाली चीज, ये बताओ मुझे याद है ना सबको कि एन की वैल्यू क्या होती है, समीशन ऑफ एफ होता है, और ये यहाँ पर जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आती है और समीशन ऑफ एफ हमेशा सेम रहता है। क्लियर? गुड। तो मेरे पास क्या वैल्यू आई है, एन टर्म की अगर मैं निकालने की कोशिश करती हूँ, एन बाई टू कितना हो जाएगा मेरे पास, 100 बाई टू that is 50 की वैल्यू आएगी। Now mark 50 on the Y axis. अब आपको क्या करना है, आपको अपने दो एक्सिस बनाने हैं, एक आपका बनेगा एक्स एक्सिस और एक बनेगा हमारे पास वाई एक्सिस। क्लियर?
स्टूडेंट्स, अब मुझे क्या करना है, mark 50 on the y-axis of the graph and make a perpendicular from this point to the right to cut the ogive at point A. तो बेसिकली आपको क्या करना है कि सबसे पहले फ्रीक्वेंसीज को मार्क करना है। फ्रीक्वेंसीज कैसे हो गई, जैसे कि यस, अब लेस देन 10 है, 20 है, 30 है, 40, 50, 60, तो मुझे पता है कि मेरे पास 10, 20, 30, 40, 50 और 60 का ऐसा हमें ग्राफ बनाना है एक्स एक्सिस पे। आप इसकी जो फ्रीक्वेंसी दिख रही है आप उसको देखो कितना है मेरे पास, 4, 6, 5, 10, 20, तो मुझे यहाँ पे मार्क करना पड़ेगा 4, 10, 15, 25, 45, 63, 19, 100, जो मेरे पास क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज आई हैं, जो मेरे पास क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज आई हैं उसको आपको मार्क करना है, है ना। फ्रीक्वेंसीज को नहीं, हम लोग क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसीज को करेंगे और इसका लिखेंगे हम लोग। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये वाला जो हमारे पास जो पूरा एक्स एक्सिस रहता है वहां पे आप लोग को क्या करना है, पहले आपने ये क्लास साइज लिखा ऐसे करके, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने निकाली है, है ना, कि क्या है लेस देन 10 में हमारे पास 4 है, देन 10 है, आपको ये मार्क करना है। जैसे कि यहाँ पे 10 पे 4 था, 20 पे 10 था, 30 पे 15, 40 पे 25, 50 पे हमारे पास 45 की वैल्यू थी, 60 पे 63 था, नाइन, 70 पे 90 था एंड 80 पे मेरे पास 100 की वैल्यू आ गई थी। तो ये मुझे करना था। यहाँ पे भी आपने देखा था लेस देन 80 कितनी वैल्यू थी मेरे पास, 100 की वैल्यू थी। फ्रीक्वेंसी का काम एन निकालने के लिए आएगा, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी मेरा आएगा एक्स एक्सिस पे, मतलब सॉरी इसको हम लोग मार्क करेंगे, ठीक है। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को हम लोग मार्क करते हैं या प्लॉट करते हैं और ये हमारा आ जाता है एक्स एक्सिस पे। तो याद रखना जो क्लास साइज है वो एक्स एक्सिस पे आएगा, ठीक है। एंड आपको याद रखना है कि जो मेरे पास क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी है उसको हम लोग मार्क करते हैं, प्लॉट करते हैं ग्राफ पे। क्लियर? तो ये समझ आ गया आपको ये वाला पॉइंट कि आपको यहाँ पे सारी चीजें गिवन है और यहाँ पे आप इसको मार्क करते हुए चले गए। यहाँ पे आपको इसका टोटल नॉर्मल जो फ्रीक्वेंसी है वो आपको मार्क करना है। यहाँ पे क्या निकला है कि फ्रीक्वेंसी आपके पास निकला है एन बाई टू इज फिफ्टी, तो सबसे पहले यहाँ पे 50 मार्क करोगे, ये लेस देन ओगिव कर्व अभी, ठीक है। 50 को मार्क करोगे, यहाँ से स्ट्रेट लाइन करोगे जब तक ये वाला जो कर्व लेके जा रहे हैं यहाँ पे इंटरसेक्ट नहीं करता, ठीक है। यहाँ पे इंटरसेक्ट किया, अब इसको ड्रॉप डाउन लेके आओ तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू कितनी आ रही है, जैसे कि सपोज आ रही है 52.7 वैल्यू। तो आपको ध्यान रखना है कि from point A drawn a perpendicular on x axis and the point on x axis at which the perpendicular cuts is the median value. The perpendicular from point A cuts the x axis at 52.7, therefore median कितना हो जाएगा 52.7। तो अगर मैं लेस देन ओगिव करके यहाँ पे बात कर रही हूँ, ये मेरे पास तीन चीजें गिवन है, आपको कुछ नहीं करना। एक तो फ्रीक्वेंसी का टेबल बनेगा एक यहाँ पे, है ना, तो फ्रीक्वेंसी इसको है आप यहाँ पे लिख दो, जैसे कि कितने का 10 10 का लिख लो आप, कोई दिक्कत नहीं है।
ठीक है, यहाँ पे भी 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 एंड 80 तक आपका कुछ है ना। हाँ, फिर क्या करना है, जो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी उसको आपको बनाना है, यहाँ पे ऐसे मार्क करते चले जाना है, ठीक है। अभी मैंने बस उसको अपने रैंडम वे से किया है। फिर क्या करना है, एन बाई टू करना है। तो एन बाई टू कितना आ रहा था मेरे पास, हंड्रेड बाई टू, कितनी वैल्यू आ गई 50 की। तो आपको यहाँ पे देखना है, वाई एक्सिस पे देखेंगे, ठीक है, 50 की वैल्यू आ रही है, ये रही। यहाँ से ऐसे पूरा कट कर दो और यहाँ पे आप देखोगे जहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है, यहाँ पे जहाँ पे ये इंटरसेक्ट कर रहा है, ये वाला पॉइंट मेरा क्या हो जाएगा, मीडियन। ऐसे आपको समझना है, ठीक है। तो प्रोसीजर क्या कहता है, पहले आप पूरा प्लॉटिंग कर दो, एक्स एक्सिस बनाओ, वाई एक्सिस बनाओ। वाई एक्सिस पे हम लोग एन बाय टू की वैल्यू लिखते हैं, एक्स एक्सिस पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग लिखते हैं क्लास इंटरवल्स को। फिर हम लोग क्या मार्क करते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को मार्क करते हैं। फ्रीक्वेंसी पे जो वैल्यू है उससे आप एन बाई टू निकालते हो, वो वैल्यू को आप लोग मार्क करते हो आपके वाई एक्सिस पे, वहां से राइट परपेंडिकुलर की तरह स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हो और जहां पे वो कर्व को इंटरसेक्ट करता है वहां से आप ड्रॉप डाउन करते हो, परपेंडिकुलरली स्ट्रेट करते हो, तो आपके पास क्या आ जाता है, आपके पास आंसर आ जाता है जो कि रहता है आपके पास मीडियन। क्लियर? इसका स्क्रीनशॉट लेंगे सभी जल्दी से, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे भी लिखा है, देखो यहाँ पे आप लिखोगे क्लास साइज, यहाँ पे आप लिखोगे फ्रीक्वेंसी, लेकिन ध्यान रखना कि फ्रीक्वेंसी ये वाली मत लिख देना, ठीक है, फ्रीक्वेंसी ये वाली मत लिखना। नॉर्मली आप जो गैप दिख रहा है ना उसी का बना देना, क्योंकि ये वाली फ्रीक्वेंसी नहीं बनेगी, इसका टोटल जो रहता है वो एन रहता है ना, तो that is why इसका टोटल आपको यहाँ दिखेगा ही नहीं, ठीक है, तो ये याद रखना। डन। चलो अब हम लोग बनाते हैं मोर देन ओगिव कर्व। पहले बनाया था लेस देन, अब क्या बनेगा मोर देन। तो अब देखो जब भी हम लोग लेस देन बनाते हैं तो हम लोग अपना ये वाला अपर लिमिट ले लेते हैं कि इससे कम। मोर देन क्या होगा कि अपना लोअर लिमिट से ज्यादा, तो मोर देन क्या बनेगा, more than 0, more than 10, more than 20, ऐसे बनेगा आपका। Clear? So you have to remember. So आपका कैसे बनेगा स्टूडेंट्स यहाँ पे, more than 10, more than 20, more than 30, more than 40, more than 50, इस तरीके से आपका पूरा कर्व बनेगा। फ्रीक्वेंसी अगेन आपकी सेम रहने वाली है। अब मेरे पास क्या आते हैं, हम लोग क्या ड्रॉ करेंगे, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को ड्रॉ करेंगे। कितना हो गया, 100, 96, 90, 85, 75, 55, 37 एंड 70। कैसे ड्रॉ करेंगे, यहाँ पे आपको याद रखना, क्योंकि अब यहाँ पे मोर देन हो गया है, याद रखना। यहाँ पे क्या हो गया आप स्टूडेंट्स, ये मोर देन हो गया है, तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे बनेगी आपके यहाँ पे थोड़ी चेंज बनेगी, क्योंकि यहाँ पे मोर देन की बात हुई, तो मोर देन 70 कितना है, मोर देन 70 की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं ठीक है। सो मोर देन 70 की अगर मोर देन 80 भी होगा इसमें रुको, यस मोर देन 70 है, यस। उसके बाद हमें क्या ड्रॉ करना पड़ता है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को यहाँ पे ड्रॉ करना रहेगा, जहाँ पे आप क्या करोगे, आप यहाँ से थोड़ा उल्टा चलते हैं, यहाँ पे उल्टा चला जाएगा बिकॉज मोर देन की सीरीज है। यहाँ पे 10 लिया, 10 में आपने 27 को ऐड किया तो आपके पास 37 आ गया, 37 में 18 को ऐड करोगे तो 55 आ जाएगा, 55 में 20 को ऐड करोगे तो 75 आएगा, 75 में 10 को ऐड करोगे तो 85 आएगा, 85 में 5 को ऐड करोगे तो 90 आएगा, एंड अगर मैं 90 में 6 को ऐड करती हूँ तो मेरे पास 96 आ गया, और 96 में 4 को ऐड करती हूँ तो मेरे पास 100 आएगा। तो याद रखना कि जब मेरे पास लेस देन वाला कर्व रहता है तो नॉर्मल इसी सीक्वेंस में मैं ऐड करते हुए चली जाती हूँ, लेकिन जब मैं मोर देन की बात कर रही हूँ, यानी मोर देन 0 तो सारी ही वैल्यूज है ना। पहले क्या था, देखो मोर देन 0 बोल रहे हैं तो मोर देन 0 तो सारी वैल्यूज हैं, इसलिए मैं सबको ऐड कर दूंगी, इसलिए तो मेरे पास यहाँ पे 100 की वैल्यू आई है। फिर क्या करना है, जैसे कि आप इसको ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हो, देखो अगर आपको ऐसे कैलकुलेट नहीं करना, मुझे क्या पता है मोर देन 0 क्या है, सारी वैल्यूज है, तो आप सबको ऐड कर दो, मेरे पास वैल्यू आ गई 100। अब मोर देन 10, मोर देन 10 यानी ये वाली वैल्यू नहीं आएगी बिकॉज ये तो 0 से लेकर 10 के बीच में आती है, तो मैं इसको हटा दूंगी। तो अगर मैं 100 से 6 को माइनस कर दूंगी तो मेरे पास 96 आ जाएगा। फिर मैं अगर 96 से 5 को माइनस कर दूंगी तो मेरे पास 90 की वैल्यू आ जाएगा, है ना। तो इस तरीके से भी आप कैलकुलेट कर सकते हो, लेकिन आई विल सजेस्ट यू कि हमेशा उल्टा चलना है, ठीक है। ये वाला इसमें 90 नहीं आएगा, सॉरी, राइट। तो जैसे कि यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि आप यहाँ से शुरू करो तो आपको बहुत ईजी पड़ेगा और आपका कैलकुलेशन भी बिल्कुल सही आएगा। क्लियर? तो ये वाली ट्रिक आपको याद रखनी है कि मोर देन की बात करूं यानी ये तो सारी वैल्यूज आनी है ना, मोर देन में तो सारी वैल्यूज आनी है। अब जैसे कि यहाँ पे आपको पता था ये मेरे पास वैल्यू आ गई, अब यहाँ पे मुझे पता है 9 की वैल्यू कम हो जाएगी तो मुझे उसमें से 9 की वैल्यू हटानी पड़ेगी, तो you have to remember this. तो that is why more than में याद रखना कि सारी चीजें आती हैं, इसलिए हम लोग उसको नीचे से शुरू करते हैं और लेस देन में हमेशा हम लोग यहीं से शुरू करते हैं, ठीक है, ओके। अगेन अब इसका कैसे ग्राफ बनेगा, इसका भी 50 ही वैल्यू आएगी, है ना, 50 की वैल्यू आएगी बिकॉज एन तो मेरे पास उतना ही रहने वाला है ना, एन तो चेंज नहीं होगा, सबमिशन ऑफ एफ। अब यहाँ पे मोर देन की सीरीज बन रही है, तो अब यहाँ पे आप क्या बनाओगे कि मोर देन 0 कितनी वैल्यू है, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को हम लोग यहाँ पे मार्क करते हैं, हमेशा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को ही प्लॉट करते हैं, मैंने अभी आपको बताया था। तो आपने यहाँ पे क्लास इंटरवल्स लिखा, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी लिखी। अब सबसे पहले आप कर्व बनाओगे, क्या है कर्व मेरा, 0 पे 100 है, 10 पे 96 है, इस पे 90 है, ऐसे करके आपका पूरा कर्व बन गया जो आपका क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी से बना है, ठीक है। अब मुझे क्या पता है कि एन बाई टू कितना है मेरे पास, 50, तो यहाँ से आपने 50 को मार्क किया, यहाँ से आपको सीधी लाइन खींचनी है और यहाँ पे जहाँ पे वो इंटरसेक्ट करता है यहाँ से आपको ड्रॉप डाउन करना है, तो ये भी मेरे पास कितना आ गया 52.7। तो मतलब अगर चाहे मैं मोर देन से निकालूं चाहे मैं लेस देन से निकालूं, आंसर तो मेरा सेम ही आ रहा है, और अगर सेम आ रहा है तो हमने बिल्कुल सही निकाला है, राइट। इसका स्क्रीनशॉट लेंगे सभी जल्दी से।
ठीक है, तो आपने एक चीज नोटिस करी, अगर हम कर्व की बात करते हैं, right, if I talk about the curve, इस तरीके से हम बनाते हैं यूजली, है ना। तो आपने देखा होगा जो लेस देन का करता है वो कुछ इस तरीके से गया है, मोर देन का कुछ इस तरीके से आया है, और 50 की वैल्यू यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रही है। ये क्या हो जाता है मेरे पास, फिर मीडियन आ जाता है जब हम लोग दोनों लेस देन और मोर देन दोनों का यूज करते हैं। बस याद रखना कि जब मैं मोर देन की बात कर रही हूँ तो उसमें सारी फ्रीक्वेंसी ऐड हो जाती है, इसलिए हमेशा उसको नीचे से शुरू किया करो। वहीं पे जो लेस देन रहता है उसमें हम लेस देन की बात करें तो हम लोग उसी से कैलकुलेट करते हुए चलते सकते हैं। यानी याद रखना कि जब मुझे लेस देन बनाना है तो मैं ये वाला जिगजैग फॉर्मूला यूज कर सकती हूँ, लेकिन जब मुझे मोर देन करना है तो मुझे नीचे से कुछ इस तरीके से चलना रहेगा। ठीक है, starting point would be from here, यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट ये रहेगा और यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट ये रहेगा, आपको ये याद रखना है। ये कब होता है, जब मैं मोर देन की बात कर रही हूँ, और ये कब होता है, लेस देन की। ठीक है, ये बेसिक सी चीज़ है, आपको याद रखना है। अगर आपको याद रहेगा तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। फाइन स्टूडेंट्स, तो with this we have done more than less than. ठीक है, समझ गए ना। चलो now less than ogive curve and more than ogive curve का जो अप्रोच मेरे पास है ना, according to the less than and more than ogive approach, to determine the median of a given series, both less than and more than curve are presented on a graph simultaneously. The perpendicular on the x-axis drawn from the point at which the both ogive curve intersect each other is the median value. तो अभी हमने दोनों को अलग-अलग तरीके से कैलकुलेट किया है ना, अभी हम साथ में भी करके देखेंगे। तो जैसे कि आपके पास एक क्लास इंटरवल्स गिवन है, यहाँ पे आपको गिवन है लेस देन भी और मोर देन, दोनों अप्रोच से करना है। आपको मार्क्स गिवन है और साथ में आपको फ्रीक्वेंसी गिवन है। आपको पता है कि आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालनी रहेगी। ठीक है, let's see how we are going to do. तो सबसे पहले तो याद रखना कि लेस देन पे, अच्छा एक बार मैं फ्रीक्वेंसी भी लिख देती हूँ तो आपको इजी हो जाएगा। 3 10 15, ठीक है, 3 10 15, then we have 7 4 6 5, ये फ्रीक्वेंसी है और ये मेरा क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हो जाएगा। ठीक है, क्लियर। तो अब आपको समझना है कि मेरे पास फ्रीक्वेंसी गिवन थी, लेस देन में कैसे चलता है, यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट चलता है, जिगजैग जिगजैग करते के चल सकते हैं। तो इसलिए मैंने पहले 3 का 3 लिखा, फिर 3 प्लस 10 किया तो 13 आ गया, 13 प्लस 15 किया 28 आ गया, 28 में 7 ऐड कर दूंगी तो मेरे पास 35 आएगा, 35 प्लस 4 मेरे पास 39 आ गया, 39 प्लस 6 कर दूंगी तो मेरे पास वैल्यू आ जाएगी 45 के, 45 प्लस 5 करूंगी तो मेरे पास 50 की वैल्यू 5 है ना, यस। ठीक है, ये क्या बन गया मेरे पास, लेस देन का। अब मैंने आपको क्या बताया कि जब भी मुझे मोर देन वाली वैल्यू कैलकुलेट करनी है तो हमेशा उल्टा चलना पड़ता है, क्योंकि मोर देन का मतलब क्या रहता है कि सारी चीज़ें आ रही हैं। तो मोर देन जीरो क्या हो जाएगा, पूरी सारी वैल्यूज आ जाएंगी, इसलिए फिफ्टी यहाँ पे आ गया। फिर मोर देन फाइव बोल रहे हैं तो हमें उल्टा चलना पड़ेगा, है ना। सो that is why चीज़ें रिड्यूस होंगी। अब मोर देन फाइव बोल रहे हैं तो यानी थ्री कम हो जाएगा, इसलिए फोर्टी सेवन हो गया। फिर फोर्टी सेवन में से टेन कम हो जाएगा तो मेरे पास थर्टी सेवन हो गया। थर्टी सेवन में से भी कम हम करेंगे फिफ्टीन तो मेरे पास ट्वेंटी टू की वैल्यू आ जाएगी, राइट। ट्वेंटी टू को भी अगर हम माइनस करते हैं with seven I guess, yes, तो मेरे पास वैल्यू आ गई फिफ्टीन की। फिफ्टीन में से अगर मैं फोर को माइनस कर दूंगी तो इलेवन की वैल्यू आ जाएगी। इलेवन में से अगर मैं सिक्स को माइनस कर दूंगी तो मेरे पास फाइव की वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरीके से मेरा क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी बन जाएगा for my more than series. याद रखना है बस एक चीज़ कि हाँ, कि जब भी मैं मोर देन की वैल्यू कैलकुलेट कर रही हूँ तो मैं मान के चल रही हूँ कि मोर देन जीरो सारी वैल्यूज आएंगी। फिर मोर देन फाइव यानी कितने का डिफरेंस है यहाँ पे, थ्री का डिफरेंस आएगा। क्यों? बिकॉज यहाँ पे लेस देन फाइव कितने थे, three. So that is why आपका यहाँ पे थ्री सब्ट्रैक्ट होगा, ठीक है। तो कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए बस इतना याद रखो कि लेस देन में ऐसे ऐसे चलना है, यहाँ से स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा, और मोर देन में आपको नीचे से ऐसे चलना है, तो ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट रहेगा, ठीक है। तो मेरे पास ये दोनों चीज़ें आ गई। आपको पता होना चाहिए कि एन की वैल्यू कितनी आ रही है, फिफ्टी, तो ट्वेंटी फाइव का मुझे यहाँ से कट करना पड़ेगा, ठीक है, समझ गए। लेकिन अभी तो हम दोनों कर्व्स को साथ में बनाने हैं। मैंने अभी आपको समझाया था यहाँ पे कि हमारा लेस देन का कर्व कुछ इस तरीके से बनता है, मोर देन का कर्व कुछ इस तरीके से बनता है। तो जहाँ पे दोनों हमारे जो ग्राफ से इंटरसेक्ट करेंगे वो ही मेरा मीडियन होगा। कैसे पॉसिबल है, कैसे होगा, अभी हम देखने वाले हैं, ठीक है। सो लेट्स सी। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले आपका क्या बनेगा, यहाँ पे आपने क्या बना दिया अपना लेस देन का कर्व। हम लोग हमेशा कर्व में क्या प्लॉट करते हैं, क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। और यहाँ पे आपने क्या ऐड कर दिया स्टूडेंट्स, अपना मोर देन का कर्व। जहां पे ये दोनों पॉइंट इंटरसेक्ट कर रहे हैं, वैसे 25 का आपने यहाँ पे स्ट्रेट किया, यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो जो मेरे पास वैल्यू आई है 15 की, रुको मैं एक बार ना कलर चेंज कर लेती हूँ तो आपको थोड़ा आसानी रहेगी। लेट्स से ग्रीन, यस, हाँ, तो ये एक तो मेरा ये हो गया। तो यहाँ से जो पॉइंट जा रहा है, जस्ट अ सेकेंड ना, हम्म, तो जो यहाँ से जो पॉइंट जा रहा है, ठीक है, बिकॉज 25 की वैल्यू है, एन बाई टू कितना है मेरे पास, फिफ्टी बाई टू है, कितना हो जाएगा मेरे पास, 25 की वैल्यू आ जाएगी। सो ये 25 की वैल्यू यहाँ से गई, यहाँ पे इंटरसेक्ट किया, जहाँ पे दोनों ही कर्व इंटरसेक्ट कर रहे हैं, यहाँ से स्ट्रेट लाइन आपने ड्रॉ करी तो 15 क्या हो गया, एक तरीके से आपका मीडियन क्लास आ गया, मीडियन आ गया। सो दैट इज वाई हम ये बोल सकते हैं, ओके रुको, यस 15 ही वैल्यू, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ से गया, हाँ एक्चुअली मुझे लगा नीचे लिखा है, हाँ लेकिन ये वाला पॉइंट ना 15 के पहले है, हाँ 14 मेरे पास मीडियन हो जाएगा।
Clear? Everyone take a quick screenshot of this one जल्दी से। याद रखना ये है मीडियन, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना। ये हमारा नॉर्मल क्लास इंटरवल चल रहा है, ये बात हो रही है 14 की, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, तो याद रखना है कि आपका जो 14 हो जाएगा वो मीडियन हो जाएगा। बेसिक सी चीज़ है, लेस देन का कर्व ऐसे जाता है, मोर देन का कर्व ऐसे आता है। यहाँ पे जो इंटरसेक्ट करते हैं ना, यहाँ पे जो स्ट्रेट डाउनवर्ड हमारा जो आता है वैल्यू, वो वैल्यू मेरा क्या हो जाता है, that is my median. Clear? Done students, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं है? आगे बढ़े, चलो। अब मेरे पास क्या आ रहा है कि मोड को कैसे कैलकुलेट करना है। अभी तक मैंने मीडियन का सीख लिया, अब मेरे पास बारी आ रही है कि मोड को कैसे कैलकुलेट करना है। So the calculation of mode by graphical method. So अगर हम जानते हैं कि मोड का मतलब होता है कि किसी भी फ्रीक्वेंसी का बार बार रिपीट होना, है ना। So a measure of central tendency in statistical series that determines the value occurring most frequently in the given series is known as mode. In the other words, we can say that the modal value of the series has the highest frequency in the given series. यानी जबकि सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी, सबसे ज़्यादा रिपीटेटिव जो रहती है उसको हम लोग मोड बोलते हैं। For example, if in the class of 100 students, 20 students have opted for mathematics, 50 students have opted for IP and rest 30 have opted for physical education, then the model हमारा जो क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा किसमें चूज किया गया बच्चों ने, I think yes IP. IP में कितने बच्चे हमारे पास, 50 स्टूडेंट्स हैं, तो आईपी मेरे पास सबसे ज़्यादा मॉडल क्लास हो जाएगा बिकॉज यहाँ पे सबसे ज़्यादा बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है। क्लियर ना? मोड बाय ग्राफिकल मेथड की अगर हम बात करते हैं, the mode for a given set of series can be located through a histogram. Histogram पता है ना सभी को? अच्छा, आप लोगों ने अभी वो वाला पार्ट नहीं पढ़ा है, we have not covered till then, लेकिन हमने ऑलरेडी बचपन में पढ़ा है हिस्टोग्राम से बनाना, तो हमें वही बनाना है, right? So this steps to locate mode through graph are as follow. सबसे पहले we have to draw histogram of the given series and the rectangle of the histogram with the greatest height will be the modal class of the series. तो बहुत सिंपल सा बचपन में करते हुए आ रहे हैं, तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर हम करते ही वाला क्वेश्चन। डन? चलो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, Draw a line joining the top left corner point of the rectangle of the modal class to the top left corner of the rectangle of the succeeding class. Similarly, draw a line joining the top right point of the rectangle of the modal class of the top right corner and this. मतलब बेसिकली हमें सारे पॉइंट्स को कनेक्ट करना है, इतना समझ लो, ठीक है। Now draw a line perpendicular to x axis, ये वाला पॉइंट हम तभी समझेंगे जब हम लोग कर पाएंगे, सो लीव it. तो सबसे पहले हमारे पास क्लास इंटरवल्स गिवन है, हमारे पास ये गिवन है 0 से लेके 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50, 50 से 60, इस तरीके से मेरे पास पूरा क्लास इंटरवल गिवन है और फ्रीक्वेंसी गिवन है। तो आपको पता है कि अगर हम बात करते हैं कि सबसे पहले आपको क्या करना है, बचपन में भी नहीं बनाते थे हम ऐसा ग्राफ, Exactly we have to draw the same thing. तो 0 से 10, 10 से 20 ऐसे करके आपको ग्राफ यहाँ पे बनाना है। 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से 50 ऐसे करके। फिर आपको क्या करना है, जो आपके नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है यानी जो आपकी फ्रीक्वेंसी है उसको आपको वाई एक्सिस पे लिखना है। ऐसा आपने लिख दिया 5 10 15, आप ऐसे फिगर आउट कर लो ना कितना का वैल्यू आ रहा है, 4 5 10 4, हाँ 5 5 के गैप से आप लिख दो, ठीक है, 5 5 के गैप से आप लिख दो। तो 5 10 15 20 एंड 25 मेरे पास वैल्यू आ गई। अब मुझे क्या पता है कि 0 से 10 में कितने की वैल्यू है, 4 की, तो आपने यहाँ पे 4 तक मार्क कर दिया, ठीक है। 10 से 20 मेरे पास क्या आता है, 5 तक, तो आपने यहाँ से ये मार्क कर दिया। फिर क्या आ रहा है मेरे पास, 20 से 30 आ रही 10 की वैल्यू, सो 20 से 30 आपने ये वाली 10 की जो वैल्यू है यहाँ पे मार्क कर दी, ठीक है। फिर मेरे पास आ रहा है 30 से 40 मेरे पास 20 की वैल्यू है, तो 20 की वैल्यू मैं यहाँ पे मार्क कर दूंगी, जस्ट अ सेकेंड। तो कुछ इस तरीके से I mark the 20 की वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग, 40 से 50 मेरे पास क्या वैल्यू है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की, 15 की, तो मुझे यहाँ पे पता है कि यहाँ पे 15 की वैल्यू, यहाँ पे सारे हिस्टोग्राम में कनेक्टेड रहते हैं, है ना, जैसे कि लाइन ग्राफ में ऐसे अलग-अलग बन जाता है, लेकिन जब भी हिस्टोग्राम रहता है हम लोग कनेक्टेड करके ही रखते हैं, राइट। तो सबसे पहले मेरा क्या बन गया, ये, फिर बना ये, फिर ये, I think ये मेरा हाईएस्ट वैल्यू है फ्रीक्वेंसी के साथ, फिर ये है। अगर 50 से 60 की बात करती हूँ तो मेरे पास 8 की वैल्यू आ रही है, फिर 10 और 18, राइट। तो पहले क्या आ रहा है मेरे पास 8, फिर क्या आ रहा है मेरे पास 10, और फिर आ रहा है मेरे पास 18 की वैल्यू 20 से थोड़ा कम, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने ये कर लिया, इसमें किसको कोई डाउट तो नहीं है। यहाँ पे आप लोग फ्रीक्वेंसी लिखते हो, यहाँ पे आप लोग क्लास इंटरवल्स लिख देते हो, ठीक है। तो ये क्या है आपका 0 से 10, ये है 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, ऐसे कनेक्टेड रहता है। अब मुझे क्या पता है, the model value can be verified with the inspection method also. And अगर हम बात करते हैं इंस्पेक्शन मेथड की, अगर हम देखते हैं पूरे सीरीज में सबसे ज़्यादा कौन सा वैल्यू है, 20 का, सो 30 से 40 वाला मेरा आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे मैं देख सकती हूँ कि सबसे ज़्यादा रिपीटेशन मुझे देखने को मिल रहा है। सो 30 से 40 मेरा मॉडल क्लास हो जाएगा। अब मेरा जो बेसिक फॉर्मूला है मुझे वो ही लगाना है, तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले मॉडल में अपना लगाना है L one plus F one minus F zero divided by two F one minus F zero minus F two into I करना है। मेरे पास मॉडल क्लास आपको पता है 30 और 20 वाली है, तो आपको पता है 20, तो मेरा इससे आगे वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, इस तरीके से हमें कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले एफ वन मेरे पास हो जाएगा 17, एफ जीरो हो जाएगा मेरे पास 9, एफ जीरो हो जाएगा मेरे पास 2, मतलब एफ टू हो जाएगा मेरे पास 9 and I would be 8। Clear? रुको, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लो स्टूडेंट्स जल्दी से, वेट।
ओके स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से सबसे पहले आपको याद रखना है, आप इसे भी वेरीफाई कर सकते हो, लेकिन उससे पहले जब मैंने ये आपका ये पूरा बना दिया है, अब मुझे यहाँ पे क्या देखना है, सबसे पहले मैं यहाँ पे जाऊंगी, ठीक है, ये वाले क्लास इंटरवल्स पे मैं गई 30 से 40, क्योंकि यहाँ पे मेरा सबसे ज़्यादा जो हिस्टोग्राम का आप देख सकते हो सबसे ज़्यादा हाइट है। अब आपको याद है यहाँ पे एक बार फिर से इसको पढ़ेंगे हम, हमारा जो स्टेप था, yes, draw line join the top left of the corner point of the rectangle of the model class to the top left corner of the rectangle of the succeeding class. इसका मतलब क्या रहता है कि बेसिकली आपको क्या करना है, ये वाला जो पॉइंट है आपको, आपको जब तक इसको जोड़ना है, जब तक मैं सेकंड वाले जो हमारा हिस्टोग्राम है वहां से यहाँ पे जो इंटरसेक्ट वाला पॉइंट आ रहा है ना, ये वाला पॉइंट देखो, यहाँ से मेरा दूसरा शुरू हो रहा है, दूसरा क्लास इंटरवल, तो ये वाले पॉइंट पे आपको क्या करना है, इसको ऐसे कट करना है, ऐसा ड्रॉ करना है लाइन। सिमिलरली ये वाले जो पॉइंट है इसको आप लोग क्रिस क्रॉस करके यहाँ तक जोड़ोगे जब तक मेरा दूसरा हिस्टोग्राम की लाइन नहीं आ जाती। फिर ये जो पॉइंट है यहाँ से जब मैं स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करूंगी, ये मेरा क्या हो जाएगा, एक तरीके से मोड आएगा या उसकी एक तरीके से वैल्यू मेरे पास कैलकुलेट होकर आ जाएगी। क्लियर स्टूडेंट्स? तो आपको ये याद रखना है, ये वाला जो पॉइंट है ना ये मेरा इंपॉर्टेंट है, तो जब हम इसको कैलकुलेट भी करेंगे तो ये मेरे पास वैल्यू निकल के आएगी। क्लियर? तो बेसिकली इसका आपको इतना ध्यान नहीं रखना है, लेकिन आपको समझना है कि जब भी हिस्टोग्राम हम बना रहे हैं आपको इसको क्रिस क्रॉस करना है। यहाँ पे जो पॉइंट आता है याद रखना कि कई बार स्टूडेंट्स क्या करते हैं, दोनों को ऐसे बीच में कर देते हैं। नहीं, हमारा मतलब क्या है कि ये वाला जो पॉइंट है यहाँ तक ज्वाइन करना चाहिए जब तक मेरा ये वाला जो क्लास इंटरवल है पहले वाला कनेक्ट नहीं करता। सिमिलरली ये वाला पॉइंट यहाँ कनेक्ट नहीं करता, तो जरूरी नहीं कि हमेशा ही बीच में लाइन, जैसे कि यहाँ पे साइड में आई है। क्लियर? तो आपको पता चल जाएगा जो क्लास इंटरवल्स का यहाँ पे जो वेरिएशन है मुझे ये देखने को मिल रहा है। क्या वेरिएशन देखने को मिल रहा है? ये वाला वेरिएशन मुझे देखने को मिल रहा है। Clear students? Quickly take a screenshot of this one. ये वाला पॉइंट का ध्यान रखना है सभी को। तो नॉर्मली जो हम वैल्यूज पुट करते हैं आपको पुट करना है, जैसे कि हमें गिवन है यहाँ पे F1, F0, F2 की वैल्यूज गिवन है, हम इसको अप्लाई करेंगे तो मेरे पास ये मेरा कैलकुलेशन क्लियर होकर आ जाएगा। क्लियर? जैसे कि आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि 6.67 का ही तो यहाँ पे 30 से 40 के बीच में ये 6.67 का ही तो वेरिएशन आया है और वो हमें यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ ये वाला पूरा सेशन हमारा आपको पता है कि हमने दो चीजें कवर कर ली हैं कि ग्राफिकल मेथड में हमारा मोड कैसे कैलकुलेट होता है और मेरा मीडियन वाला कैसे कैलकुलेट होता है। ठीक है, एक बार इसका फिर से हम लोग क्वेश्चन देख लेते हैं, क्योंकि मोड में कंफ्यूजन ये हो सकता है कि जब भी हम हिस्टोग्राम बनाते हैं यूजली लोग ऐसे इंटरसेक्ट करके बना देते हैं, तो आपको याद रखना ऐसे नहीं बनता है। ठीक है, तो अगेन मुझे क्लास इंटरवल्स गिवन है, मुझे फ्रीक्वेंसीज गिवन है, मुझे क्या करना है इसको सबसे पहले अगर हम जाते हैं ऐसे क्लास इंटरवल से मुझे बनाना है, क्या लिखा है इसमें 0 से 5 8 है, 4 है, 10 है, 25, 15, 13, 12 है। तो fine let's make it. So 0 से 5 हमने देखा था ये है, ये मेरे पास वैल्यूज आ गई। अब हमने क्या सीखा था, मैम ने अभी बताया था जस्ट कि ये वाला जो पॉइंट है इसको जब तक स्ट्रेच करना है जब तक ये ये वाले पॉइंट से नहीं जुड़ जाता है ना, जो मेरा नेक्स्ट क्लास इंटरवल है यहाँ पे इंटरसेक्ट करके शुरू नहीं हो रहा। सिमिलरली ये वाला पॉइंट को मैं यहाँ जोड़ दूंगी, जहाँ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं यहाँ से आप स्ट्रेट लाइन खींच लोगे, ये कितना आ रहा है मेरे पास 27.2। ये आपको यूजुअली जब भी होगा ना आपको ग्राफ दिए जाएंगे इसके लिए, सो डोंट वरी, ठीक है। तो ये क्या हो गया मेरे पास, ये मेरा आ जाएगा mode का calculation and again you can verify it with the following formula कि कितना मेरे पास वेरिएशन निकल कर आया है, ठीक है। क्लियर स्टूडेंट्स, समझ आया सभी को ये वाला क्वेश्चन? जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे। Done. So students we have finished both the methods of calculating mode हो चाहे median हो कि कैसे कैलकुलेट करना है। median में ओगिव कर्व बनाते हैं, याद रखना कि मोर देन और लेस देन में कैसे क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी को हम लोग कैलकुलेट करते हैं और mode में हिस्टोग्राम में कैसे हम लोग लाइंस को ड्रॉ करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। बाकी सारी चीज़ें ईजी हैं। सो होपफुली आपको ये क्लास अच्छी लगी हो स्टूडेंट्स, आपको ऐसे ही बने रहना है Magnet Brains पर एक ऐसा चैनल जो आपको प्रोवाइड करता है फ्री एंड क्वालिटी एजुकेशन। अगर मैं बात करती हूँ स्टूडेंट cbse की, हम कवर करते हैं डिफरेंट क्लासेस जहाँ पे हम बात करते हैं किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ की। अगर हम बात करते हैं students we also have a Hindi medium channel, वहाँ पे हम कवर करते हैं क्लासेस सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ। वहाँ पे हम आपको देख के आपको कवर करेंगे classes Delhi board, Bihar board, UP board, MP board and Rajasthan board. तो ये सारे बोर्ड्स की क्लास आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। तो आपको हर एक चीज़ यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी, साथ ही में E-Notes एंड E-books भी मिल जाते हैं स्टूडेंट्स, उसकी जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो कभी भी जाके आप देख सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। हमें सिर्फ यूट्यूब पे नहीं, डिफरेंट सोशल मीडिया साइट्स पे भी आपको डेफिनेटली फॉलो करना है और बिल्कुल बने रहना है हमारे साथ ये जर्नी में Magnet Brains की। एंड मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आपको रिवीजन करना है अच्छे से और पढ़ते रहना है। So bye bye students and thank you for watching this video.